Audio Jungle.
Subscribe करें b news को और बेल आइकन दबाएं।
डंडा। कर्नाटक विधानसभा चुनाव के लिए भाजपा ने अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया है। राज्य में भाजपा के मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार बी एस येदियुरप्पा द्वारा पार्टी का घोषणा पत्र जारी किया है। इस मौके पर भाजपा के कई बड़े नेता मौजूद रहे। घोषणा पत्र जारी करने के दौरान येदियुरप्पा ने कहा कि किसानों का कल्याण हमेशा हमारी प्राथमिकता रही है। कर्नाटक में विभिन्न सिंचाई परियोजनाओं के लिए हम एक लाख पचास हजार करोड़ रुपया आवंटित करेंगे और सुनिश्चित करेंगे कि राज्य में हर क्षेत्र में पानी पहुंचे। भाजपा के पिटारे में क्या एडवर्टरों के कल्याण के लिए तीन हजार करोड़ रुपए भाग्य लक्ष्मी स्कीम के तहत एक डैश दो लाख रुपए मिडिल क्लास और लोअर क्लास की महिलाओं को दिए जाएंगे। शादी के मौके पर तीन ग्राम का मंगलसूत्र सभी बीपीएल परिवारों की महिलाओं को दिए जाएंगे। ओबीसी जाति के लोगों के लिए सुविधा घर सात हजार पाँच सौ करोड़ रुपए का बजट डैश चार सौ एस टी बच्चों को विदेश में स्पॉन्सर पढ़ाई डैश चौबीस सात एंटी करप्शन हेल्पलाइन की सुविधा राज्य में सौर ऊर्जा का बढ़ावा देने पर जोर। बेंगलुरु को गार्बेज मुक्त किया जाएगा। विधानसभा चुनाव। राहुल गांधी ने जारी किया कांग्रेस का घोषणा पत्र, कहा ये कर्नाटक की जनता की आवाज। यह भी पढ़ें, राज्य में हाईवों का विकास किया जाएगा। इस बीच येदियुरप्पा ने दावा किया है कि आगामी चुनाव में उनकी जीत पक्की है। कर्नाटक विधानसभा चुनाव में अब महज चंद दिन बाकी रह गए हैं। ऐसे में सभी पार्टियां चुनाव प्रचार में पूरा दमखम दिखाती नजर आ रही हैं। कांग्रेस पहले ही जारी कर चुकी है घोषणा पत्र। आपको बता दें कि कांग्रेस पहले ही अपना घोषणा पत्र जारी कर चुकी है। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने कर्नाटक में चुनावी घोषणा पत्र जारी करते हुए कहा था कि ये बंद कमरे में नहीं बल्कि लोगों की राय लेकर बनाया हुआ घोषणा पत्र है। कांग्रेस की ओर से अपने घोषणा पत्र में free laptop, internet, IT sector, Annabhagya योजना जैसी कई बड़ी योजनाओं की घोषणा की गई है। कर्नाटक का चुनावी रण जीतने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी धुआंधार प्रचार में जुटे हैं। गुरुवार को प्रधानमंत्री मोदी और राहुल गांधी के बीच जमकर जुबानी जंग देखने को मिली। पीएम मोदी ने कहा कि कर्नाटक की कांग्रेस सरकार सिद्धरमैया नहीं सिद्धारमैया सरकार है, तो वहीं राहुल भी जवाब देने में पीछे नहीं रहे। गौरतलब है कि कर्नाटक में 12 मई को चुनाव है। ऐसे में चुनाव से पहले का यह एक हफ्ता सभी पार्टियों के लिए काफी अहम है। जहां आज चुनाव प्रचार के दौरान राहुल गांधी कर्नाटक के कलबुर्गी, गजेंद्रगढ़ में रैली करेंगी। वहीं भाजपा की ओर से केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी और यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी प्रदेश में कई रैलियां करेंगे।